आज मैं बुजुर्ग लोगों से कुछ कहना चाहता हूं कि सभी ने जीवन में खूब भोग विलास किया, जीवन का हर प्रकार का अनुभव लिया, हर प्रकार की दुनिया देखी, हर प्रकार का खाना खाया, हर प्रकार का हर प्रकार का रूप सौंदर्य देखा, अलग अलग देश दुनिया देखी। लेकिन अब अगर आपका उम्र हो चुका है तो इस उम्र में आपको अनिवार्य रूप से ईश्वर का ध्यान करना चाहिए, क्योंकि दुनिया में बाकी चीजें जो हैं वो निश्चय ही नश्वर हैं, दुख का कारण है, नरक का द्वार है। तो ऐसी स्थिति में एकमात्र सहारा जो बसता है वह मात्र परमेश्वर का ध्यान है। इसलिए अनिवार्य रूप से अपने हृदय में ईश्वर का वास कराएं, अनिवार्य रूप से प्रभु की भक्ति करें। जवान लोगों को भी प्रभु की भक्ति करनी चाहिए, लेकिन अनिवार्य रूप से वृद्ध लोगों को करना ही करना चाहिए, क्योंकि अब दिन दूर नहीं है इस धराधाम को छोड़कर जाने का, इस मायापुरी को छोड़कर जाने का। इसलिए परम आवश्यक है कि आप उस परम पिता परमेश्वर का चिंतन करें, परम पिता परमेश्वर की शरण में जाएं, क्योंकि एकमात्र आपके साथ कुछ जाने वाला है तो आपका पुण्य कर्म और भक्ति ही जाने वाली है। इसलिए अब समय व्यर्थ बर्बाद करना बंद करें और परमपिता परमेश्वर भगवान के श्री चरणों में माथा टिकाएं। ज़्यादा से ज़्यादा समय ईश्वर को ध्यान करें, ईश्वर की शरणागति ग्रहण करें। मैं सभी से अनुरोध करता हूं कि कृपया अपने हृदय में भक्ति की भावना को स्थान दें, प्रभु के साथ लीन हो जाएं। जय श्री कृष्ण, जय श्री राम, ओम तत्सत।